नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से महेंद्राज यूट्यूब चैनल पर और आप सभी का एक और पसंदीदा शो यहाँ पर the Hindu editorial analysis यहाँ पर हो चुका है लाइव। आज है 3 मार्च, तो चलिए शुरू करते हैं।
गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी का the Hindu editorial and vocab analysis में स्वागत है। दिन की शुरुआत आप ही से होगी। एक मोटिवेशनल कोट होगा जो आप ही के द्वारा दिया जाएगा। इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स पे एनालिसिस, एडिटोरियल्स पे ओवरव्यू, वोकैब्स होंगे, MCQ, idioms, phrases, one word substitution, article discussion के साथ ग्रामर के रूल्स भी डिस्कस किए जाएंगे। और आज आप सभी के लिए एक और इंपॉर्टेंट सूचना, SSC CGL का एग्जाम आज से चालू है, तो हम सारे लोग आप सभी को अपने परिवार की तरफ से एक ऑल the best wish करना चाहते हैं। अपना काम एंड कंपोज पोस्चर रखना, मस्त होके एग्जाम देना। हमें पता है अगर हमारे साथ सेशंस में आप लगातार जुड़े रहे हैं तो आप इस एग्जाम को आसानी से क्वालिफाई कर लेंगे। सबसे बड़ी चीज, आज लखनऊ में जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम है प्लीज आप लोग लिख दीजिएगा, हो सकेगा तो हम लोग पूरा दिन उस सेंटर पे रहेंगे। हम आपको जगह बता देते हैं, the place is Omaxe. Omaxe वो सेंटर है, ओमैक्स सिटी वो सेंटर है जहां पे हम Ankit sir, Prabal sir, Ritika ma'am, Gagan sir, Rajesh sir, हम सारी टीम मेंबर्स आप लोगों के साथ जुड़ेंगे लखनऊ सिटी के सेंटर ओमैक्स में।
ओमेक्स सिटी।
तो अगर आप में से कोई भी ऐसा है जिसका एग्जाम वहां पर है या आपके किसी फ्रेंड या रिलेटिव का है तो प्लीज बताना और हमसे मिलने जरूर आना।
तो बिल्कुल, और साथ ही साथ टेक्निकल थोड़ा सा ब्राइटनेस बढ़ा दीजिएगा बैकग्राउंड का पीपीटी का, ताकि ये डल कलर यहाँ पर नजर ना आए। तो जितना भी आपने पढ़ा है, जितना भी आपने समझा इन 3 महीनों में, आज एग्जाम का वक्त है। मैं अपने लिए कहता हूं कि कत्ल की सुबह आ चुकी है, यानी कि आज पता चलेगा कि क्या होगा और क्या नहीं।
ऑल the very बेस्ट. नहीं, कोई कत्ल नहीं होने वाला, किसी का नहीं होना, पेपर उड़ा कर आना, बस इतना पता है हमें, गर्व है आप लोगों पर। कल का सर इन लोगों ने मैराथन क्लास सुपर हिट बना दिया, 36,000 people have already watched across India. हमें पता है आप सब लोग अपना बेस्ट देंगे। बस एक काम करना, इस सेशन को भी अपना लव एंड सपोर्ट वैसे ही देना, इसे लाइक करते हुए आगे बढ़िए।
और बस अगर एग्जाम देते हुए कहीं भी मन का जो फोकस है वो हटे या कहीं भी घबराहट महसूस हो तो 1 से 2 बार ये लाइन दोहरा लीजिएगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, मैं I can do it. ये लाइन अगर आप 2-3 बार दोहरा लेंगे तो डेफिनेटली आपका फोकस बना रहेगा और आप बीच में घबराएंगे नहीं एग्जाम देते हुए, जो कि कई बार आपका जो ध्यान भटक जाता है, हम उसकी बात यहाँ पर कर रहे हैं। माफ़ी चाहूँगा, आज का मोटिवेशनल कोट मैं ऐड नहीं कर पाया हूँ, निवृत्ता जी का ही मोटिवेशनल कोट यहाँ पर लगा हुआ है। बहुत ही बेहतरीन ये मोटिवेशनल कोट था और ये कोट मैंने पहले अभी कहीं पढ़ा भी नहीं था कि जिंदगी का कैलकुलेशन जो है इन्होंने बहुत बार किया, सुख दुख का अकाउंट कभी समझा ही नहीं। जब टोटल किया तो समझ आया कि कर्मों के सिवा कुछ भी बैलेंस नहीं रहता। तो इंसान जो कर्म करता है बस वही बैलेंस में रहता है। उसके अलावा चाहे आप जितनी बार भी कैलकुलेशन कर लें, अच्छे कर्म नहीं किए हैं, अच्छे काम नहीं किए हैं, तो कुछ भी आपने जीवन में नहीं किया। ये बात यहाँ पर इस मोटिवेशनल कोट के माध्यम से भी बयां की गई है। हमारे साथ Telegram चैनल पर जुड़ने के लिए आप सभी के लिए जो भी टेलीग्राम लिंक्स है वो आपको इसी पर्टिकुलर वीडियो के नीचे मिल जाएंगी, उन लिंक्स के साथ जुड़ सकते हैं। हमारे साथ फेसबुक पर भी जुड़ सकते हैं, मैम के साथ भी फेसबुक पर अटैच हो सकते हैं, उनका जो ऑफिशियल पेज है वहां पर आप जा सकते हैं, जिसका नाम क्या है ma'am?
English Yashi Pandey English expert करके मेरा फेसबुक पेज है।
ओके।
ऑलरेडी वहां पे 1800 बच्चे जुड़ गए हैं, हर रोज 100 बच्चे बढ़ जाते हैं। अच्छा लगता है आप लोगों के लिए इतना प्यार देखकर। बहुत जल्द हम उस पर लाइव भी होने जा रहे हैं, लेकिन वो हम आप लोगों को खुद से बता के करेंगे ताकि आप लोगों के पास कंप्लीट लिंक्स भी हो कि आप लोगों को कहाँ से वोकैब पढ़नी है, कहाँ से idioms and phrases पढ़ना है, तो उसको लेके आप टेंशन मत लीजिएगा।
और बिल्कुल मेरे साथ फेसबुक पर जुड़ने के लिए आपको सिंपली टाइप करना Ankit Mahendras, इसी नाम से आपको मेरा फेसबुक प्रोफाइल मिल जाएगा। आप मेरे साथ वहां पर कनेक्ट हो सकते हैं, जुड़ सकते हैं। एमसीक्यूज आज नहीं रखे हैं, लेकिन दो आर्टिकल रखे हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद वोकेबलरी और उसके बाद आर्टिकल ऑफ the day की तरफ बढ़ चलेंगे ओवरव्यू के साथ। तो टेक्निकल टीम फुल जूम करके मुझे बीच में एडजस्ट कर दीजिएगा यहाँ पर। अब हम यहाँ पर बात करते हैं चिल्का लेक के ऊपर आए हुए एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल की। जल्दी से टाइप करके पहले तो आप सभी ये बता दो, क्योंकि मैं ये बताऊं इसकी जरूरत नहीं है, आप सभी इसका आंसर तुरंत के तुरंत यहाँ पर कर सकते हैं कि चिल्का लेक कहाँ पर मौजूद है, किस भारतीय राज्य में चिल्का लेक आपकी मौजूद है। यहाँ पर यूरेशियन जो ऑटर है, यहाँ पर क्या हो रहा है कि एनिमल्स की जो सेंसस है, जनगणना है, वो यहाँ पर हो रही है, और इसी जनगणना के दौरान वहां पर एक यूरेशियन ऑटर भी फाउंड हुआ है और वहां पर फिशिंग कैट की भी कुछ प्रजातियां देखने को मिली हैं। ऑटर अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है कि ये जानवर क्या होता है, तो आपने एक जानवर का नाम सुना होगा जिसका नाम होता है ऊद बिलाव। कितने लोगों ने ऊद बिलाव सुना है? ऊद बिलाव, ऊद बिलाव, ये गांव में या स्थानीय स्तर पर लोग इस जानवर को ऊद बिलाव कहते हैं। इंग्लिश में आप इसे ऑटर कहेंगे। इस जानवर की उपस्थिति भी चिल्का लेक में आपकी दर्ज हुई है। बात करते हैं पूरा आर्टिकल किस बारे में है। उड़ीसा, बिल्कुल उड़ीसा यहां पर करेक्ट आंसर बनता है। अब हम ऊद बिलाव के ऊपर यह आर्टिकल डिस्कस करेंगे। Recently the presence of a viable breeding population, breeding population का मतलब है एक ऐसी जनसंख्या जो कि वहां पर प्रजनन भी कर रही है, ब्रीडिंग भी कर रही है और संख्या वहां पर बढ़ा रही है। और ऑफ अ फिशिंग कैट, ये आपका जो जानवर है ये फिशिंग कैट कहलाता है, ये बिल्ली की प्रजाति का ही जानवर है, इसे फिशिंग कैट कहते हैं। क्या मुझे आप में से कोई भी विद्यार्थी ये बता सकता है कि फिशिंग कैट किस भारतीय राज्य का स्टेट एनिमल भी है, राजकीय पशु भी है? अगर जानकारी है तो टाइप करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। तो फिशिंग कैट भी फाउंड हुई है कहां पर? चिल्का लेक में। बात यहां पर यह की गई है। Further the presence of a smooth coated otter and a Eurasian otter, एक यूरेशियन ऊदबिलाव भी यहां पर मिला है और एक दूसरी प्रजाति का स्मूथ कोटेड ऊदबिलाव भी यहाँ पर देखने को मिला है। Has also been recorded in the lake, और इसी लेक में, कहां पर, चिल्का लेक में इन दोनों को यहां पर देखा गया है, इन दोनों प्रजातियों को यहां पर देखा गया है। प्रदीप कुमार जी हमारे साथ उड़ीसा से जुड़े हुए हैं, बहुत अच्छा लगा ये जानकर। जितने भी लोग फिशिंग कैट के लिए आंसर कर रहे हैं कि वेस्ट बंगाल इसका करेक्ट आंसर बनता है, तो वेस्ट बंगाल फिशिंग कैट, क्योंकि जब जब वेस्ट बंगाल का नाम हमारे दिमाग में आता है तो वेस्ट बंगाल से जुड़ा हुआ सुंदरवन का जो इलाका होता है और सुंदरबन जो नेशनल पार्क होता है वही हमारे दिमाग में होता है। और सुंदरबन नेशनल पार्क में जो आपके टाइगर्स हैं वो काफ़ी फेमस है। तो कई बार वेस्ट बंगाल का जो टाइगर है वो सॉरी स्टेट एनिमल है, लोग वहां पर टाइगर लगाकर आते हैं जो कि गलत हो जाता है। वेस्ट बंगाल का जो एनिमल है, स्टेट एनिमल है, वो फिशिंग कैट आपकी बनती है। फिशिंग कैट की बात करते हैं, हैबिटेट यानी कि भारत के किन किन इलाकों में फिशिंग कैट को आप आसानी से देख सकते हैं। India fishing cats are mainly found in mangrove forest. Fishing cats को आप केवल मैंग्रोव फॉरेस्ट में ही देख सकते हैं। मैंग्रोव फॉरेस्ट आपके जो होते हैं ये जंगल होते हैं, वो समुद्र के किनारे जो आपके जंगल होते हैं जहां पर जमीन या नदी का पानी समुद्र को टच करता है, वहां पर मैंग्रोव फॉरेस्ट आपके उगते हैं। तो पूरा सुंदरवन का इलाका मैंग्रोव फॉरेस्ट से ही बना हुआ है। और सुंदरवन का जो इलाका है याद रखिएगा वो सुंदरी नाम के पौधे वहां पर उगते हैं। सुंदरी नाम के पौधे और प्लांट्स आपके भरे पड़े हैं सुंदरवन के इलाके में, इसी वजह से इनको सुंदरवन का इलाका कहा जाता है। On the foot hills of the Himalayas, West Bengal की बात करें तो बिल्कुल हिमालय की तलहटी में बसा हुआ ये राज्य है। Along the Ganga and Brahmaputra river valleys in the Western Ghats and in the Western Ghats. तो इन जानवरों को, किन्हें, फिशिंग कैट्स को आप सुंदरवन के इलाके में देख सकते हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी की घाटियों में देख सकते हैं, और आपके जो सह्याद्री माउंटेन्स हैं जो कि गुजरात से लेकर केरल राज्य तक फैले हुए हैं, जिन्हें वेस्टर्न घाट्स के नाम से भी जाना जाता है, यहाँ पर भी आप फिशिंग कैट्स की आबादी को देख सकते हैं। फिशिंग कैट की बात करते हैं तो इनका प्रोटेक्शन स्टेटस क्या बनता है, IUCN की रेड लिस्ट में इन्हें वनरेबल कहा गया है। साइट्स की लिस्ट में अपेंडिक्स सेकेंड में इनको लिस्टेड किया गया है, जबकि Indian wild life protection act 1972 की शेड्यूल 1 में इनको लिस्टेड यहां पर किया गया है। प्रोजेक्ट टाइगर की बात करते हैं तो प्रोजेक्ट टाइगर भी याद रखिएगा 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर आपका यहां पर आपका लाया गया था। तो प्रोजेक्ट टाइगर की बात करेंगे तो 1973, जबकि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट की बात करेंगे तो 1972 यहां पर करेक्ट आंसर बन जाएगा। अगला आर्टिकल की अगर हम लोग बात करें, आर्टिकल के अगले पैराग्राफ की बात करें तो यहां पर ऊद बिलाव के बारे में कुछ जरूरी जानकारियां दी गई हैं, जैसे कि उनका हैबिटेट क्या बनता है, किस जगह पर रहना ये जानवर पसंद करते हैं। तो स्मूथ कोटेड ऑटर्स की बात करते हैं are distributed throughout the India, पूरे भारत में ऊद बिलाव की जो प्रजाति है वो देखने को मिलती है। फ्रॉम the Himalayas, Himalaya पर्वतों से लेकर दक्षिण भारत तक सभी जगह आपके ऊदबिलाव पाए जाते हैं, देखे जा सकते हैं। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करते हैं तो IUCN की रेड लिस्ट में इन्हें भी वल्नरेबल की कैटेगरी में रखा गया है, जबकि साइट्स के अपेंडिक्स सेकंड की लिस्ट में इनको शामिल किया गया है। और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में जहां इनको सेकंड शेड्यूल दिया गया है, वहीं पर शेड्यूल 1 में रखा गया है फिशिंग कैट्स को।
अगर हम बात करते हैं यूरेशियन ऑटर की, ये भी उदबिलाव की एक प्रजाति है जो कि यूरेशिया से आपकी यूरोप से संबंधित है। तो यूरेशियन ऑटर भी यहाँ पर आपको देखने को मिला है, ये उदबिलाव की ही एक प्रजाति है। इनके हैबिटेट की बात करते हैं तो जैसा कि मैंने आपसे कहा ये पूरे यूरोप और एशिया में पाए जाते हैं, इसीलिए इनको यूरेशियन ऑटर भी कहा जाता है। यूरोप से यूरो और एशियन से एशिया, तो यूरेशियन ऑटर यानी कि यूरेशियाई जो उदबिलाव है उनकी बात यहाँ पर कही गई है। From the Ireland in the west as far as eastern Russia and China, तो इनकी जो जनसंख्या है या प्रजाति है आयरलैंड, रशिया, चाइना तक आपकी फैली हुई है। चाइना का नेशनल एनिमल क्या है, जरा सा टाइप करके मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आप सभी जितने भी लोग, क्योंकि मैंने कई बार आपको बताया है। प्रज्ञा सिंह, editorial अंकित सर की वॉइस में ही अच्छा लगता है, उनसे अच्छा editorial को बहुत बहुत धन्यवाद। तारीफ क्या होता है ना कि कई बार ये होता है कि तारीफ वाले मैसेज अलग दिख जाते हैं।
कल हमारे बहुत सारे आए थे, अभी हम उसका स्क्रीनशॉट लेंगे।
वेरी गुड, आप वो भी भेज दीजिएगा। मैम भी बहुत बढ़िया, मैम की तारीफ भी कर दिया करो, ऐसे बिल्कुल नहीं करते। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, हंसी मजाक हो गया। They are also found in North Africa, इन्हें नॉर्थ अफ्रीकन रीजन में भी देखा जा सकता है, जैसे कि मोरक्को, अल्जीरिया, ट्यूनीशिया और मिडिल जो आपका ईस्ट बनता है वहां पर भी इन जानवर्स को देखा जा सकता है। बिल्कुल यहां पर प्रज्ञा त्रिपाठी आंसर कर रही है पांडा। पांडा, जायंट पांडा की अगर मैं बात करता हूं यहां पर तो ये क्या बनता है, यहां पर स्टेट एनिमल आपके बनते हैं। ओके, बात यहां पर ये कही गई है। स्नो लेपर्ड आपका बनता है अफगानिस्तान में। इसके अलावा अगर मैं बात, हाँ अफगानिस्तान करेक्ट आंसर बनेगा। काऊ की बात करते हैं, गाय, तो गाय नेपाल में हो जाएगी। वेरी गुड, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बनेगा। प्रोटेक्शन स्टेटस की अगर हम लोग यहां पर बात करें तो यहां पर यूरेशियन ऑटर को, यूरेशियाई ऊदबिलाव को आयुषियन की रेड लिस्ट में नियर थ्रेटेंड यानी कि बिल्कुल खतरे यानी कि संकटग्रस्त प्रजाति, बिल्कुल जो विलुप्त होने वाली है उस कैटेगरी में यहां पर रखा गया है। साइट्स की अपेंडिक्स 1 में रखा गया है। Indian wild life protection act 1972 की शेड्यूल सेकंड में इनको काउंट वहां पर किया गया है। तो इन सब की उपस्थिति देखने को मिली है चिल्का लेक में, चिल्का झील में। अब चिल्का झील की बात करते हैं। अब जरा मुझे बताइए कि डल झील भारत के किस राज्य में है। एक तो डल लेक के बारे में बताइए कि डल लेक भारत के किस राज्य में मौजूद है। इसके अलावा आपको यह भी बताना है कि सांभर लेक भारत के किस राज्य में मौजूद है, यह भी आपको यहां पर लिखकर बताना है कमेंट बॉक्स में। इसके अलावा वेम्बानद लेक, वेम्बा, ये मैं यहां लिख देता हूं, वेम्बानद लेक, ये भी आपको बताना है कि यह भारत के किस राज्य में है, क्योंकि भारत की सबसे लंबी जो झील बनती है वो वेम्बानद लेक बनती है। इन तीनों ही झीलों के यहाँ पर नाम बता दीजिएगा। डल झील जम्मू एंड कश्मीर में है, वेरी गुड। ये भी याद रखिएगा कि डल झील में चलने वाली नाव को शिकारा कहा जाता है और हाल ही में शिकारा नाम से एक फिल्म भी आपकी रिलीज हुई थी। सांभर लेक राजस्थान बनेगा, वेरी गुड। वेम्बानद लेक जो कि भारत की सबसे लंबी झील है, भारत के किस राज्य में मौजूद है, एक बार लिखकर जरूर बताइएगा। चिल्का झील की बात करते हैं, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जो झील बनती है, कंट्रीज लार्जेस्ट ब्रैकिस जो वाटर लेगून लेक बनती है, वो बनती है चिल्का झील। इसके अलावा अनसुपा नाम की एक झील भी है जो कि उड़ीसा राज्य की सबसे बड़ी साफ पानी या मीठे पानी की झील आपकी बनती है। तो भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील लेगून झील चिल्का लेक हो जाएगी। लेकिन उड़ीसा राज्य की सबसे बड़ी झील की बात करते हैं, फ्रेश वाटर झील की बात करें, मीठे पानी की झील की बात करें, तो वो अनसुपा झील आपकी बनती है। वेम्बानद लेक केरला में मौजूद है। Very good. Chilka lake की बात करते हैं तो चिल्का लेक एशियाज लार्जेस्ट, ये एशिया की सबसे बड़ी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी लेगून झील है। ये नाम आपको अच्छे से लर्न कर लेना है। It lies on the east coast of India, Orissa राज्य के पूर्वी तट पर यह आपकी मौजूद है। ये पॉइंट आपको यहां पर याद रखना है, इंपॉर्टेंट बनेगा। It spreads over Puri, Khordha, Ganjam districts of Odisha on the east coast of India at the mouth of the Daya river flowing into the Bay of Bengal, covering an area of over 1100 square kilometers। तो चिल्का लेक का जो टोटल एरिया आपका बनता है, कवरिंग एरिया बनता है 1100 स्क्वायर किलोमीटर से ज्यादा। और जहां पर चिल्का लेक आपकी मौजूद है, याद रखिएगा वहीं पर दया रिवर नाम की जो नदी है वो आपकी गिरती है बे ऑफ बंगाल में। तो अब इतनी बातें समझ में आ गई। लेगून लेक क्या होती है वो मैं बता देता हूं कि मान लेते हैं जमीन का एक हिस्सा ये था और यहां पर आपका समुंदर फैला हुआ था, ठीक है। लेकिन क्या होता है, धीरे धीरे ये हिस्सा आपका कटने लगा या इसने इस तरह के एक हिस्से का निर्माण किया या जमीन का एक हिस्सा इस तरह से आपका कन्वर्ट हो गया और ये आपका समुंदर बना रहा। समुंदर का ये हिस्सा धीरे धीरे क्या हुआ, दोनों तरफ से जमीन का यहाँ पर क्या होने लगा, जुड़ाव होने लगा। और एक समय ऐसा आता है कि ये जो समुंदर का हिस्सा यहाँ से इस तरह से जुड़ा हुआ था, एक समय के बाद ये समुंदर से जमीन की एक छोटी सी पट्टी से अलग हो जाता है। तो ये जो जमीनी हिस्सा है ये धीरे धीरे क्या हुआ, ये मर्ज हो गया और बीच का हिस्सा ये आपका क्या बन गया, ये आपकी एक झील बनती है, इसे हम लेगून झील कहते हैं। ओके, अब क्लियर है तो एक बार इस लिखकर जरूर बताइएगा। ओके, आगे बात करते हैं 1981 में बात करते हैं तो Chilka lake was designated the first Indian wetland of international importance under the Ramsar convention. Ramsar convention की बात करते हैं। रामसर आपकी एक जगह है जो कि ईरान नाम के देश में पड़ती है और रामसर ईरान में 1971 में एक अधिवेशन हुआ था, एक सम्मेलन आयोजित हुआ था, जिसमें इस बात के लिए प्रण लिया दुनिया के सभी देशों ने कि दुनिया भर में जितनी भी इंपॉर्टेंट झीलें हैं, जितनी भी इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं, जितने भी आपके वेटलैंड्स हैं, वेटलैंड्स का मतलब हो जाता है आर्द्र भूमि, यानी कि एक ऐसी जमीन जो कि किसी न किसी तरह की वाटर बॉडी से बनी हुई हो, उनका कंजर्वेशन किया जाएगा, उनको संरक्षित किया जाएगा। तो रामसर कन्वेंशन के तहत जो कि ईरान में 1971 में अधिवेशन हुआ था, भारत की पहली रामसर साइट क्या थी जिसे संरक्षण देने की बात हुई, तो ये चिल्का लेक ही थी जो कि भारत की पहली रामसर साइट थी। इसके अलावा अगर मैं बात करूं चिल्का झील को एरावडी डॉल्फिन्स के लिए भी जाना जाता है। एरावडी डॉल्फिन्स भारत के चिल्का झील में काफी बहुतायत हमें देखने को मिलती हैं। चिल्का झील के बीचों बीच एक छोटा सा आइलैंड भी आपका मौजूद है और यहाँ पर कालीजय नाम का टेम्पल भी है, located on an island in a Chilka lake. तो चिल्का झील मान लेते हैं, चिल्का झील आपकी ये बनी हुई है, तो चिल्का झील के बीच में एक छोटा सा आइलैंड भी है। आइलैंड मतलब होता है द्वीप, द्वीप कुछ भी हो सकता है, रिवर आइलैंड भी हो सकता है और वो ओशियन आइलैंड भी हो सकता है। चारों तरफ से पानी से घिरी हुई एक जमीनी एरिया को या एक लैंड बाउंड, एक लैंड एरिया को क्या कहते हैं आपका आइलैंड कहते हैं। तो चिल्का लेक की बात करें, चिल्का लेक के बीच में एक छोटा सा आइलैंड मौजूद है और इस पर एक लौता टेम्पल है जिसका नाम है कालीजय टेम्पल। क्वेश्चन पूछ सकता है कि चिल्का लेक के बीच के आइलैंड पर मौजूद टेम्पल का नाम क्या है, तो कालीजय टेम्पल, ये इंपॉर्टेंट बनता है। यहां तक सारी बातें समझ में आ गई हो तो एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा, यस सर यहां तक सारी बातें हमें क्लियर हो चुकी हैं। इस आर्टिकल में जो जो बातें थी वो हमें यहां पर समझ में आ चुकी हैं। एक बार यस लिखकर यहां पर मुझे बता दीजिएगा। अब अगले आर्टिकल की तरफ बढ़ चलते हैं जो कि गिर नेशनल पार्क के ऊपर आधारित है। आज के दोनों ही article national park, Chilka lake, इस तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक्स पर आधारित हैं। गिर नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में है? मुझे नहीं लगता कि राज्य का नाम मुझे यहां पर बताने की जरूरत है, क्योंकि मैम यहां पर एक सुर में आंसर आएगा सीधा, एक राज्य का नाम। कोई भी स्टूडेंट, मुझे भरोसा है कोई भी स्टूडेंट यहां पर गलत आंसर नहीं कहेगा, सबका एक सुर में एक ही आंसर निकल कर आएगा। जल्दी से टाइप करके बताओ गिर नेशनल पार्क भारत के किस राज्य में मौजूद है। यहां पर यह बोला गया है कि एक तेंदुए के बच्चे को वहां पर एक शेरनी पाल रही है, इस तरह का एक आर्टिकल यहां पर निकल कर आया है। ठीक है, तो इस आर्टिकल में एक अच्छा जानवरों के बीच में केयरिंग का एक अच्छा उदाहरण ये देखने को मिलता है। ठीक है, तो अब इस आर्टिकल की बात कर लेते हैं। आर्टिकल में और क्या क्या है, देखिए यहाँ पर कोई भी आंसर गुजरात के अलावा मुझे देखने को नहीं मिला।
That is correct.
That is correct, बिल्कुल गुजरात बिल्कुल करेक्ट, और किसी भी व्यक्ति ने इसका गलत आंसर नहीं किया। बस यही बात दिल को अच्छी लगी कि किसी भी व्यक्ति ने कोई गलत आंसर नहीं किया, यानी कि जो यहां पढ़ाया जाता है आपको समझ में आता है। गिर नेशनल पार्क की बात करते हैं तो आपको गुजरात टूरिज्म की एक टैगलाइन याद आ जाती होगी कि कुछ दिन तो गुजारो गुजरात में। तो गिर नेशनल पार्क ये एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है, यानी कि वन्यजीव अभ्यारण्य भी है। Is located in the Junagadh district of Gujarat. तो कई बार क्या होता है कि जब आपकी किस्मत खराब होती है तो आपसे ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लेता है, गिर नेशनल पार्क जो कि गुजरात राज्य में मौजूद है यह किस जिले में स्थित है। तो आपको तो बस यही पता था कि गिर नेशनल पार्क आपका गुजरात में स्थित है, जिला थोड़ी ना पता है, हम गुजराती थोड़ी हैं सर। लेकिन जब आपकी किस्मत खराब हो तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं एलिमिनेट करने के लिए उन कैंडिडेट्स को जो कि आपके सीरियस नहीं होते। तो हो सके, जितना हो सके, जितने भी फेमस नेशनल पार्क है वो किन किन डिस्ट्रिक्ट्स में मौजूद हैं वो यहां पर जरूर लिखकर देख लीजिएगा। तो जूनागढ़ डिस्ट्रिक्ट, जूनागढ़ की रियासत एक जमाने में, अगर मैं बात करता हूं 1947 में जब भारत की आज़ादी हुई और भारत की सभी रियासतों को भारत के साथ मर्ज करने की बात हुई थी, तो तीन रियासतें ऐसी थीं जो कि भारत में मर्ज होना नहीं चाहती थीं। जूनागढ़ की रियासत, इसके अलावा हैदराबाद की रियासत और जम्मू कश्मीर की रियासत। तो जूनागढ़ की रियासत को हमने क्या किया था, जूनागढ़ की रियासत में हमने पब्लिक ओपिनियन लिया था, यानी कि जनमत संग्रह लिया था।
तो जनमत संग्रह के माध्यम से जूनागढ़ की रियासत को भारत में आपका मिलाया गया था। तो आज़ादी के समय याद रखिएगा जूनागढ़ की रियासत से जुड़ा हुआ ये इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। गिर फॉरेस्ट की बात करते हैं, the only natural habitat of Asiatic lions. एशियाई शेर जिन्हें बब्बर शेर भी कहा जाता है, उनका इकलौता जो प्राकृतिक आवास है वो आपका गिर नेशनल पार्क बनता है। गिर नेशनल पार्क को एक सेंचुरी का दर्जा दिया गया था, अभ्यारण्य का दर्जा दिया गया था 1965 में, और नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया था 1975 में। भारत का सबसे पहला जो नेशनल पार्क आपका बनता है वो बनता है 1936 में स्थापित किया गया जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क। ये भारत का पहला नेशनल पार्क आपका बन जाता है। Gir forest is the largest compact tract of dry deciduous forest for semi arid western part of India. तो जो पर्णपाती वन होते हैं, यानी कि ऐसे जो वन होते हैं, वृक्ष होते हैं जो अपने पत्ते साल में एक बार गिराते हैं, तो गिर फॉरेस्ट इसी के लिए आपकी प्रसिद्ध भी हैं। गिर फॉरेस्ट की यहाँ पर बात करते हैं, गिर फॉरेस्ट बनते हैं, फॉर्म होते हैं a unique habitat of many mammals. तो यहाँ पर केवल एशियाई शेर ही नहीं पाए जाते हैं, बल्कि यहाँ पर और भी दूसरे मैमल्स आपके पाए जाते हैं। रेप्टाइल्स हैं, बर्ड्स हैं, इंसेक्ट्स की अलग अलग प्रजातियां हैं, along with a rich variety of flora. और यहाँ पर पेड़ पौधों की भी बहुत सारी प्रजातियां यहाँ पर देखने को आपको मिलती हैं। Gir is often link with Maldharis. Maldharis ये लोग होते हैं जो कि आपको मैंने इमेज में यहाँ पर दिखा रखे हैं। तो मलधारीज क्या होते हैं? मलधारीज वो लोग होते हैं who have survived, जो लोग वहां पर जीवित रहते हैं, सर्वाइव करते हैं थ्रू the ages, bye काफी लंबे समय से, by having symbiotic relationship with the lion. तो शेरों के साथ इनके काफ़ी प्राचीन संबंध हैं और जहां पर गिर नेशनल पार्क में कोई रहने की हिमाकत नहीं करता, वहीं पर मलधारीज वहां पर शेरों के साथ से सदियों से रहते चले आए हैं और शेरों के बीच में और इन कम्युनिटी के लोगों के बीच में एक अजीब रिश्ता वहां पर जुड़ा हुआ है। मलधारीज are religious pastoral देहाती कम्युनिटी है जो कि गाँवी एरियाज में रहती है। Living in Gir, their settlement call as the nesis. जो लोग वहां पर झुंड बनाकर या कम्युनिटी बनाकर रहते हैं, नेसिस वहां पर कहा जाता है। तो ये एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो कोई आपको बताती है कि इंसानी लोग भी वहां पर रहते हैं, जानवरों के साथ मिलकर रहते हैं। इन कम्युनिटीज को वहां पर मलधारीज के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अगर मैं गुजरात की बात करता हूं तो गुजरात में जो दूसरे नेशनल पार्क है, जैसे कि ब्लैक बक नेशनल पार्क है, वंसदा नेशनल पार्क है, मरीन नेशनल पार्क भी आपका यहाँ पर मौजूद है। यहाँ पर एक और नेशनल पार्क आपका मौजूद है जो कि जंगली गधों के लिए काफी प्रसिद्ध है। तो जंगली गधों के लिए गुजरात में, जंगली गधों के लिए गुजरात में और पूरे भारत में जंगली गधों के लिए इकलौता हैबिटेट एरिया बनता है, नेशनल पार्क बनता है जो कि गुजरात में है। उसका नाम आप सभी मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में।
कमेंट बॉक्स में। एशियाटिक लायंस की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो एशियाई शेरों के बारे में क्या चीज़ें आपको यहाँ पर याद करनी है। साइंटिफिक नेम की बात करें तो पैंथेरा लियो पेरिसिका इंपॉर्टेंट बनेगा। कम से कम एशियाई शेरों का जो वैज्ञानिक नेम बनता है वो आपको लर्न कर ही लेना है, पैंथेरा लियो पेरिसिका। अब एशियाई शेरों की बात करें तो इन्हें खतरा किन किन चीज़ों से है, क्यों इनकी आबादी धीरे धीरे घटती हुई यहाँ पर चली जा रही है। They are vulnerable to disease, इन्हें रोग भी हो जाते हैं, रोग की वजह से भी इनकी मौत हो जाती है। इंक्रोचमेंट, इनका जो हैबिटेट एरिया है उसमें इंसानी लोगों का अतिक्रमण होते चला जा रहा है। इंसानी और शेरों के बीच में जो कन्फ्लिक्ट है, क्योंकि जैसे जैसे इनका आवास घटेगा इनका कन्फ्लिक्ट इंसानों के साथ बढ़ेगा, क्योंकि मानवीय गतिविधियाँ तेजी से इस इलाके में बढ़ रही हैं। फॉरेस्ट फायर, जंगलों में लगने वाली आग, इसके अलावा जो भी नेचुरल कैलेमिटीज होती हैं, बीमारियां, संक्रामक बीमारियां यहाँ पर फैलती हैं या दूसरी चीज़ें हैं। ग्रेजिंग की भी एक समस्या यहाँ पर बनती है, ग्रेजिंग यहाँ पर धीरे धीरे खत्म होती चली जा रही है, तो शिकार के लिए भी यहाँ पर जानवर नहीं बचते, जिसकी वजह से ये जानवर भी फूड की कमी से जूझ रहे हैं। कलेक्शन ऑफ फ्यूल वुड, यहाँ पर लोग जंगलों में जंगली लकड़ी वगैरह लेने जाते हैं, जिसकी वजह से कई बार कंफ्लिक्ट होता है। नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस, यहाँ पर अब ऐसे जंगल उगाए जा रहे हैं जो कि नॉन टिम्बर है, यानी कि बड़े बड़े यहाँ पर पेड़ नहीं और लगाए जा रहे हैं, जिसकी वजह से जो वन है उनका जो हिस्सा है वो घट रहा है। इनका शिकार होना, टूरिज्म की वजह से भी इनके रहने में दखल अंदाजी होती है, क्योंकि जितने ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ पर पहुँचते हैं उतना ज़्यादा ये अनकंफर्टेबल यहाँ पर फील करते हैं। Religious pilgrimage and accidental lion deaths due to human causes, इंसानों और जानवरों के बीच में होने वाले कन्फ्लिक्ट की वजह से भी जानवरों को वहां पर या शेरों को वहां पर मार दिया जाता है। तो ये बब्बर शेर तो है, जंगल का राजा जरूर है, लेकिन इंसानों के आगे, इन चीज़ों के आगे ये बेबस है और इनकी आबादी भी धीरे धीरे घट रही है। कोई मुझे यहाँ पर ये बता सकता है कि वर्ल्ड लायन डे कब मनाया जाता है? जिसको भी मालूम होगा ना, या जिसने भी सबसे पहले आंसर किया, मैं मान जाऊंगा कि हाँ वो अपने तैयारी रन ऑफ कच्छ में है। वेरी गुड, यहाँ पर जंगली गधों के लिए जो नेशनल पार्क है वो रन ऑफ कच्छ में है। वेरी गुड, बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर वर्ल्ड लायन डे कब मनाया जाता है, एक बार टाइप करके जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। जिसने इसका सबसे पहले आंसर दिया मैं मान जाऊंगा, या जितने भी सही आंसर दिया, जितने भी लोगों ने सही आंसर दिया मैं मान जाऊंगा वो लोग काफी सीरियसली अपनी स्टडी को यहाँ पर कंडक्ट यहाँ पर कर रहे हैं। ओके, 10 अगस्त या 29 जुलाई। सुशील कुमार जी 29 जुलाई टाइगर्स डे हो जाएगा। टाइगर्स डे की बात हम करेंगे तो वो 29 जुलाई बनेगा, जबकि लायन डे की बात करते हैं तो 10 अगस्त। ठीक है, एशियाटिक लायन की बात करते हैं 2018 में यहाँ पर कैनाइन डिस्टेम्पर वायरस भी फैला था, जिसकी वजह से यहाँ पर करीब करीब 25 शेरों की मौत हुई थी गिर फॉरेस्ट में, गुजरात में। Also there have been indications of poaching incident in recent year. पिछले कुछ वर्षों में यहाँ पर एशियाई शेरों के शिकार के भी बहुत सारी घटनाएं हुई हैं। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करते हैं तो IUCN की रेड लिस्ट में इन्हें इंडेंजर्ड की कैटेगरी में रखा गया है, साइट्स की अपेंडिक्स 1 में रखा गया है, जबकि 1972 के वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट यानी कि वन्य जीव सुरक्षा जो कानून है उसके शेड्यूल 1 में इन जानवरों को यहाँ पर रखा गया। 10 ऑफ अगस्त करेक्ट बनता है, 29 जुलाई आपका टाइगर डे यहाँ पर बनेगा। तो यहाँ तक उम्मीद है दोनों आर्टिकल आपके क्लियर हो चुके होंगे। एक बार यस लिखकर बता दीजिएगा। ये दोनों ही आर्टिकल आपको स्टैटिक जीके के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी हेल्प करेंगे आपके एग्जाम्स में। अब बात करते हैं वोकेबलरी सेशन की, वोकेबलरी यशी मैम के साथ। तो over to Yashi ma'am, vocabulary अब सीखिए, अब मेरे से मुलाकात होगी वोकेबलरी के बाद। तो over to Yashi ma'am, technical team hide कीजिए।
Thank you so much Ankit sir. अब बढ़ते हैं आप लोगों के वोकैबुलरी सेशन की तरफ। Now let us सी कि वोकैबुलरी में आज क्या क्या है, लेकिन उससे पहले आज का एक्साइटमेंट ऐसे ही बनाए रखिएगा, because CGL का एग्जाम आप में से बहुत सारे कैंडिडेट दे रहे होंगे, बहुत सारे कैंडिडेट्स नेक्स्ट सैटरडे SBI के लिए अपीयर करेंगे। सो आज यूनानिमसली एक साथ, क्यों ना यूनानिमसली एक साथ हर एक वर्ड को बोल बोल कर सीखे, फटाफट से स्टेटमेंट्स को पढ़ेंगे और देखेंगे कौन से वर्ड को हम किससे रिलेट कर सकते हैं। बट फिलहाल अगर यहां तक का सेशन आप सभी को पसंद आए, सर प्लीज इसको स्क्रीन पे ले आएगा, तो प्लीज इस सेशन को लाइक एंड शेयर जरूर करना विथ ऑल your friends, ठीक है। This is just one thing that you can do. चलिए let's start with the first word of today, prosecute. वैसे तो ये वर्ड हमने पहले पढ़ाया है, जरा समझिएगा। हमने जब सेल्फिश जायंट की स्टोरी पढ़ी थी, हम सब ने, आपने, हमने, हम सब ने, तो हमने एक वर्ड पढ़ा था, ट्रेसपासर्स will be prosecuted. ये अकेला एक ऐसा वर्ड था जो हम लोगों को बचपन में डराने के लिए काफी होता था कि अगर कोई बच्चा मान लीजिए गलती से उस ऑर्चर्ड में चला गया तो न जाने वो जायंट उस बच्चे के साथ क्या करेगा, है ना। तो ये प्रोसिक्यूट वर्ड जो था वो क्या था, ये प्रोसिक्यूशन क्या था, आप सबको बता देते हैं। इसका मतलब होता है किसी भी पर्सन को अभियुक्त करना, मतलब उसके ऊपर किसी भी तरीके के लीगल चार्जेस को इंपोज करना। अब जरा समझिएगा, conduct legal proceedings against a person और ऑर्गेनाइजेशन को हम प्रोसिक्यूट कहते हैं, क्योंकि ये किसी तरीके का कंडक्ट है, यानी ये एक्शन को सिग्निफाई करता है, इसी वजह से इसके साथ जो फॉर्म यूज करेंगे वो वर्ब कहलाता है, ठीक है। सो प्रोसिक्यूशन का बेसिकली मतलब होता है conduct a proceeding, a legal proceeding against a person. ये किसी पर्सन के अगेंस्ट हो सकता है, ये पूरे के पूरे ऑर्गेनाइजेशन के अगेंस्ट हो सकता है, उसे हम कहते हैं आप लोगों का प्रोसिक्यूट। हमने देखो कितना सिंपल लिखा हुआ है, more large companies, okay now this was not made like appropriately corrected, चलो ठीक है कोई बात नहीं, आप इसको हमें इसका कमेंट सेक्शन में इससे जुड़ा कोई भी स्टेटमेंट बना के दे सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड पे आ जाते हैं, प्राइमा फेसी। 2015 का आप लोगों का एसएससी सीजीएल का एग्जाम, जी हाँ, एसएससी सीजीएल के एग्जाम में पहली बार एक ऐसे वर्ड को हमने देखा था जिसमें बच्चे पहले ही वर्ड में कंफ्यूज हो गए, प्राइमा फेसी। वैसे तो प्राइमा फेसी वहां पे उस समय पॉलिटिक्स से जुड़ा हुआ था और आज भी एसएससी सीजीएल का एग्जाम है और हिंदू न्यूज़पेपर में इकलौता वर्ड दिया हुआ है जिसको कहा गया है प्राइमा फेसी। वैसे वर्ड बहुत डिफिकल्ट नहीं है, इसको याद रखेंगे कैसे जरा ये देखा जाए। जरा एक बार क्वेश्चन पे आ जाओ।
Prima facie. अच्छा देखो, फैसी का मतलब होता है चेहरा, है ना, इसका मतलब पहला फेस, पहलू। अगर हम इसको पहलू बोलेंगे तो क्या चलेगा? हाँ बिल्कुल चलेगा। आगे देखते हैं, प्राइमा। प्राइमा मतलब सबसे वाइटल, है ना। प्राइम मतलब क्या होता है? Vital, the most important thing, yes और नो। तो अब आप ये समझिए प्राइमा फेसी का मतलब फिर क्या निकला। अगर तोड़ तोड़ के शब्दों को देखेंगे तो शब्दों को अगर तोड़ दिया तो निकलेगा अ वाइटल फेस, मतलब सबसे पहला प्राइम फेस। एक बिल्डिंग खड़ी है आपके सामने, लेकिन बिल्डिंग पीछे भी है, इस तरफ भी है, लेकिन आपको तो यही दिख रहा है ना सामने वाला, इसे क्या कहोगे आप? ये मेरा प्राइमा फेसी है। समझ में आया? जी हाँ बिल्कुल Pragya Tripathi, at first sight इस सेंटेंस में बिल्कुल बोल सकते हैं। समझ में आया? क्लियर है? चलो okay, wait, I am trying to प्रोथोम, हमने संदीप प्रोथोम पढ़ा, उसके बाद वाला हम नहीं पढ़ पाए, बता देना वो क्या लिखा था, ठीक है। सो बेसिकली प्राइमा फेसी का मतलब होता है कोई भी चीज अगर प्रथम दृष्टि में समझ में आ जाए, in the first impression, the first impression of anything is called your prima facie. It can be a building, it can be your attitude, it can be the examination hall, किसी भी चीज का पहला पहलू। समझ आया? चलो, there is a prima facie evidence that he was involved in the crime. मतलब सबसे पहले प्रथम दृष्टि में जो एविडेंस मिला है वो ये कहता है कि उसकी इन्वॉल्वमेंट क्राइम में थी। इसका मतलब फर्स्ट इंप्रेशन से तो ये लग रहा है that he was the person जिसने क्राइम किया है। समझ में आया? क्लियर है सभी को? पक्का? चलो <coughs> क्या नेक्स्ट वर्ड है सेडिशन। सेडिशन का मतलब होता है राजद्रोह। अच्छा, कल एक बच्चे का कमेंट आया था हमारे स्टेटमेंट की, मैम आपने कल जो एक वर्ड पढ़ाया था उसमें द्रोही था, विद्रोही, उसका राजद्रोह का मतलब नहीं होता है। हाँ जी, हम बोलते बोलते एक बार राजद्रोह बोल ले गए थे, बट उसका मतलब हम वो इंटेंड नहीं कर रहे थे। सेडिशन का मतलब राजद्रोह होता है। यहां पर आप एक ऐसा स्पीच या हेट स्पीच कंडक्ट करते हैं जिससे आप लोगों को उकसाने की कोशिश करते हैं अगेंस्ट the ruling authority और the government, उसे हम कहते हैं आपके सेंटेंस में सेडिशन। याद रखिएगा, कंडक्ट और स्पीच जिसमें आप लोगों को उकसा रहे हो अगेंस्ट the government और the authority. It can be a local authority, it can be the central government, it can be the state government. Is that clear everyone? देखो हमने क्या लिखा है, He himself was tried for sedition and sentenced to 10 years in jail. मतलब सबसे पहले उसको क्या किया गया, उसको ट्रायल पे रखा गया। ट्राइड का मतलब यहाँ पे होता है ट्रायल। इन केस अगर आप लोगों को नहीं पता तो ट्राइड का मतलब यहाँ होता है ट्रायल पे किया गया था। किसके ऊपर? सेडिशन के चार्जेस लगाए गए थे, ये कहते हुए कि इन्होंने गवर्नमेंट के अगेंस्ट नारेबाजी लगवाई है, और इसके बाद उनको सेंटेंस किया गया था जेल में फॉर लगभग 10 साल। समझ में आया? फॉर लगभग 10 years. So this is what sedition charges is all about. अभी रिसेंटली सेडिशन चार्जेस JNU के कुछ स्टूडेंट्स पे लगाया गया है जिन्होंने भारत के विरोधी नारे लगाए थे, ठीक है।
सेडिशन के चार्जेस कन्हैया पे लगे थे जिन्होंने भारत के विरोधी नारे लगाए थे। तो सेडिशन जनरली अक्सर आप इधर उधर देखोगे, सुनने में आपको आ जाता है कि सेडिशन मतलब क्या होता है। समझ आ गया? चलो नेक्स्ट वर्ड पे आ जाते हैं, फ्रिवोलस। फ्रिवोलस का मतलब क्या होता है हम बताते हैं। कोई भी ऐसी चीज which is very silly. अगर हम यहाँ पे फ्लिपेंट वर्ड की जगह सिली लिखते ना तो शायद आप ज्यादा बेहतर समझ पाते। कोई भी चीज अगर बहुत इंपॉर्टेंट या बहुत सीरियस नहीं है, it's very silly है ना, लेकिन उसको करके अच्छा लगता है। फ्रिवोलस का मतलब होता है तुच्छ, यानी ट्रिवियल इंपॉर्टेंस वाली चीजें, not having any serious purpose, जिसको करने का कोई खास पर्पस नहीं होता या वैल्यू नहीं होता या फ्लिपेंट नहीं होता या उसे आसान या एकदम कहते हैं ना मामूली सी भाषा में हम सिली कहते हैं, उसे फ्रिवोलस कहा जाएगा। आज तुम्हें कैसा फील हो रहा है? आज मन कर रहा है कुछ जाके इधर उधर कुछ बकैती करके चले आए, है ना, तो ये फ्रिवोलस फीलिंग है। फ्रिवोलस इसी को कहा जाता है। इसका मतलब आप चाहते हो that you want to be completely silly today. कभी कभी एक दिन ऐसा आता है ना when you just want to be yourself, बच्चों की तरह खेलने का मन करता है। जैसे कल ही हम, I remember कल हम स्ट्रीट्स पे थे and there was a kid selling that bubbles. तो वो सर्फ वाला जो बबल होता है ना, कल हम उसको एक घंटा उड़ाते रहे और हमें बहुत अच्छा लग रहा था। So this was nothing but doing and being silly and this is what I actually did yesterday. Yes, फिर लास्ट में एक छोटी सी बच्ची मिली तो हमने उसको खिलाने के लिए उसको दे दिया। बट the thing is कि हम इसको यहाँ पे रिलेट कर सकते हैं किसी भी ऐसी चीज के साथ जो बहुत ही कॉन्वर्सेशन में सिली हो सकता है, हरकतों में सिली हो सकता है, उसे कहा जाएगा आपका सिली। सो हमने देखो स्टेटमेंट भी उसी से लिखा है क्योंकि हमें कल का इंसिडेंट याद था। I feel like doing something completely frivolous today, completely silly, है ना। Next word, the next word is scrap. Scrap word बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। स्क्रैप ऑल the पे, ये जितने भी स्क्रैप हैं इसको उठाओ और डस्टबिन में डालो। तो आप क्या कहना चाह रहे हो? आप ये कहना चाह रहे हो कि जितना भी आपने कूड़ा करकट किया है उसको डिस्कार्ड कर दीजिए। तो स्क्रैप का मतलब होता है किसी चीज से गेट रिड करना, ठीक है, मतलब to get rid of something, to discard something, किसी चीज को उठा के फेंक देना, उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे आप लोगों का स्क्रैप करना। समझ में आया? लिखा कैसे जाएगा जरा देखा जाए। We scrapped our plans for a trip to China. हम सारे लोग चाइना जाने वाले थे एक छोटी सी ट्रिप पे घूमने के लिए। अचानक से हमें एक सूचना आई और हमने कहा कि नहीं नहीं कोई बात नहीं, हम अगले साल चले जाएंगे। So that is your scrap. हमने यहाँ पे प्लान्स को स्क्रैप करने के लिए लिखा है, आप चाहो तो इसको और किसी तरीके से भी रिलेट कर सकते हो। समझ में आया? ठीक है, चलो अब एक स्टेटमेंट में हम आप लोगों को सारे वर्ड्स को सरसरी निगाह से बस एक बार बताएंगे। प्रोसिक्यूशन मतलब क्या बोलोगे ma'am? Legal proceedings. Prima facie मतलब मैम जो सबसे पहला इंप्रेशन आया। सेडिशन के चार्जेस किस पे लगते हैं? जो राजद्रोही नारे लगाते हैं। फ्रीवोलस किसे कहा जाएगा? वो लोग जो बिल्कुल कोई भी ऐसा काम करते हैं जिसका कोई सीरियस पर्पस नहीं होता या सिली होता है। इसका सिनोनिम क्या बन जाएगा मैम? फ्लिपेंट बन सकता है। स्क्रैप का मतलब क्या होगा? किसी चीज को डिस्कार्ड कर देना, to throw something off, to get rid of something को हम क्या कहते हैं? स्क्रैप करना कहते हैं। I hope ये सारे क्वेश्चंस, सारे वर्ड्स आप सभी लोगों को बिल्कुल क्लियर हैं। अगर पसंद आया, यहां तक सब कुछ अच्छा लग रहा है तो एक बार यस लिख दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। और क्या कर सकते हो, बस आप हमारे लिए एक लाइक बटन पे प्रेस करके शेयर कर सकते हैं। That's it. Next word पे आ जाओ। The next word is pegged. वैसे तो जो बेस वर्ड है उसको पेग कहा जाता है और ये वर्ड नाउन का भी काम करता है और वर्ब का भी, बट पेग्ड एक्चुअली यहाँ पे पास्ट पार्टिसिपल बन जाता है, इसीलिए इसको एडजेक्टिव का फॉर्म माना जाता है। ठीक है, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है? एडजेक्टिव का फॉर्म माना जाता है। अब पेग का मतलब क्या होता है? ये एक हैंगर, एक तरीके का हुक होता है जिसपे आप कपड़े टांगते हो, उसको भी पेग कहते हैं। किसी भी चीज की सीमा निर्धारित करने को भी पेग कहा जाता है। जरा समझना, जरा समझना हम क्या बोलने जा रहे हैं, सारे लोग ध्यान से सुनना। फिक्स और सिक्योर समथिंग, किसी चीज को ऐसे पकड़कर भी रखने को पेग कहा जा सकता है अगर आप उसको गिरने से रोकना चाहते हैं। ठीक है, अ पॉइंट और लिमिट ऑन अ स्केल, किसी भी तरीके का पॉइंट या लिमिटेशन को भी हम क्या कहते हैं, उसको भी हम पेग कह सकते हैं। लिखा कैसे जाएगा जरा देख लिया जाए। The government removed the currency from its peg against the dollar, यानी कि उस स्केल से गवर्नमेंट ने करेंसी को हटा दिया from its peg against the dollar, मतलब उस स्केल से जो डॉलर के अगेंस्ट चल रहा था वहां से हमने उसको हटा दिया। समझ में आया सभी को? चलो आगे देखो क्या लिखा है। जो नेक्स्ट वर्ड है उसको कहते हैं एसर्ट। जरा देखना, तुमने वोकैबुलरी पढ़ी कल की? आपने कहा नहीं पढ़ा। अच्छा, हमने एक घंटे बाद फिर कहा आपने वोकैबुलरी पढ़ी कल की? आपने कहा नहीं पढ़ा। हमने कहा अब पढ़ो, अब पढ़ो, और अब कल की ही नहीं अगले 2 हफ्ते की वोकैबुलरी पढ़ के हमें याद करके सुनाओ। तो हमने क्या किया, हमने डिक्लेयर किया कि आप हमें 2 घंटे में 2 हफ्ते की वोकैबुलरी याद करके सुनाएंगे। मतलब हमने जोर दिया ना अपनी बातों पर, यस और नो। तो देखो यहां पे हम क्या लिखेंगे, state something confidently and forcefully या डिक्लेयर। ठीक है, देखो जैसे रणवीर क्या करते हैं कमेंट सेक्शन में, रणवीर यशी महिंद्रा जिन्होंने अपना नाम लिखा है वो क्या करते हैं, he asserts, he always asserts his statements या ओपिनियंस, है ना। तो एजर्ट करने का मतलब क्या होता है, वो जोर देकर अपनी बातों को समझाते हैं। अब तो याद हो जाएगा सभी को, है ना। चलो देखो लिखा कैसे जाएगा। The company asserts that the cut rise in taxes will not affect investment. Company का कहना यह है कि जो हमने टैक्सेस में कट किया है या राइज किया है उसकी वजह से इन्वेस्टमेंट पे कोई असर नहीं पड़ेगा। मतलब वो ये दबाव डाल रहे हैं, वो ये जोर करके बताना चाहते हैं कि कंपनी पे कोई असर इस टैक्स राइज का नहीं होगा, जबकि हम सब जानते हैं अगर टैक्स राइज किया जाएगा तो उसका इफेक्ट सीधा सीधा कहां देखने को मिलेगा? इन्वेस्टमेंट में देखने को मिलेगा। दिन बना दिया ना सबका, देखो सब मुस्कुरा रहे हैं। बस ये मुस्कुराहट अपने फेस पर हमेशा बनाए रखना। हम जब तक हैं आपको तब तक मुस्कुराते ही देखना चाहते हैं और चाहते हैं आप सारे लोग बहुत तरक्की करो। चलो, पेग का मतलब समझ में आ गया, किसी चीज को लिमिट करना, ठीक है। इसके बाद एजर्ट करने का मतलब क्या होता है? किसी चीज को डिक्लेयर करना, फोर्सफुली या कॉन्फिडेंटली भी डिक्लेयर करने को हम एजर्ट कह सकते हैं, ठीक है। चलो अब देखो यहां पे क्या लिखा है, पैल्पेबल। अच्छा जरा सुनना, हम एकदम सिंपल सी चीज बताते हैं। ये मेरा फोन है, ठीक है, ये पैल्पेबल है या नहीं है? बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि मैं इसे स्पर्श कर सकती हूँ, ठीक है। आप सारे लोग जब हमसे मिलने आए थे, या आप में से बहुत सारे लोग हमसे मिले थे, कहां पर मिले थे आप सारे लोग हमसे? जब हम लोग लखनऊ में सेमिनार कर रहे थे, तो हम लोग एक दूसरे को कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे थे, we were shaking hands. आप रियल पर्सन है ना, सो आप सारे लोगों ने क्या किया है, क्या किया है, आप सारे लोग परसेप्टेबल है। कोई भी ऐसी चीज जिसे स्पर्श करके आप महसूस कर सको, कोई पर्सन हो सकता है, कॉपी हो सकता है, पेड़ पौधे हो सकते हैं, समथिंग which is noticeable, जिसको आप नोटिस कर सकते हो, ठीक है। तो यहां पर क्या लिखा है, उसका मतलब हो जाएगा आप लोगों का पैल्पेबल, परसेप्टेबल, विजिबल या नोटिसिएबल। क्या आप सभी लोगों को ये क्लियर हो गया? अब देखो लिखा कैसे जाएगा, सिंपल सा लिखा है, hearing of her selection, her होगा यहाँ पे, हर जॉय वाज पैल्पेबल, मतलब सिलेक्शन के बारे में सुनकर वो एकदम खुशी से पागल हो उठी थी। So basically her joy was palpable. I hope ये सारे वर्ड्स यहां तक आप सभी को क्लियर हैं, क्योंकि आज के hindu vocabulary में बस यहीं तक आया था। समझ में आया? जरा एक बार क्वेश्चंस को वापस देख लेते हैं। अच्छा, हम आप लोगों से अब बिना कुछ ऐसे, बिना जांचे वाचे आप लोगों से फटाफट से क्वेश्चन पूछे, जल्दी से बताओ सेडिशन मतलब क्या था, फटाफट से बताइए सेडिशन का अर्थ क्या निकला था सेंटेंस में, सेडिशन चार्जेस क्या होते हैं, बताओ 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 बताओ, सेडिशन चार्जेस क्या होते हैं, what is sedition? Yes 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 yes, बस बस बस, चलो जल्दी से बता दो सेडिशन के चार्जेस क्या होते हैं, बताइए। हाँ जी, क्या हो जाएगा? सेडिशन का मतलब होता है राजद्रोह, यानी कि ऐसे चीजें लगाना, देशद्रोह, राजद्रोह आप बोल सकते हैं, ठीक है। अच्छा अब बताओ मुझे जल्दी से, अगर हम एजर्ट मतलब क्या कहेंगे तो क्या बोलोगे? डिक्लेयर करना, लीगल चार्जेस इंपोज करना, that is correct. Prosecution का मतलब क्या होता है? उसका मतलब भी होता है किसी के ऊपर लीगल चार्जेस को प्रोसिक्यूट करना, यानी कि लीगल चार्जेस इंपोज करना, ठीक है। पेग का मतलब क्या होगा? किसी तरीके की स्केल या लिमिट को रेस्ट्रिक्ट कर देना, that is all. आगे बढ़ जाते हैं आप लोगों के इडियम्स एंड फ्रेजेस सेक्शन पर। Now the first is ant in your pants.
जरा खुद सोचो, अगर पैंट में चींटियां घुस गई तो कैसा फीलिंग होगा? तुम सुकून से बैठे रहोगे? नहीं, तब क्या होगा? You will feel restless. तो कई बार देखा जाता है जो लोग नहीं होते जो एक जगह बैठ नहीं पाते, एक बार इधर भाग रहे, एक बार उधर भाग रहे, हम अक्सर ऐसा कहते हैं अरे यार पता नहीं इसके, हम जैसे हिंदी में कहावत है इसके पैर में पंखा लगा है, है ना, बट नॉर्मली इंग्लिश में कहा जाता है I don't understand this person has ants in his pants. ठीक है, मतलब ये मान लिया जाएगा वो हमेशा घबराहट में रहता है, ठीक है, हमेशा रेस्टलेस रहता है। Is that clear everyone? चलो, अराउंड the clock और एट ऑल टाइम्स, हर समय, I will be there with you around the clock, मतलब दिन के किसी भी समय में कॉल करोगे हम आपके पास होंगे। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? At all times. The next word is all set. All set का मतलब एवरीथिंग is ready. क्या आप सारे लोग ऑल सेट हो 11 बजे के एग्जाम रिव्यू के लिए? तो हम ये क्या कहेंगे? हम कहेंगे कि क्या आप सारे लोग रेडी हैं एग्जाम रिव्यू के लिए? That is all. Next word है all the rage. She is all the rage, तो ये माना जाएगा that she is very fashionable, है ना। हम क्या मानेंगे? That she is very fashionable. I hope ये सारे वर्ड्स आप सारे लोगों को यहां तक क्लियर है। Moving further to another interesting session and that is one word substitution. Immoral. Immoral का मतलब होता है आपके पास किसी भी तरीके की मॉरल या एथिक प्रिंसिपल्स नहीं है, आप राइट एंड रॉन्ग का डिफरेंस ही नहीं जानते, तब जिस एक्ट को आप करते हैं उसे मॉरल कहा जाता है। ठीक है, आगे देखो, एंट मैन नहीं होता है बाबा, बाकी के नहीं याद हुए, पहला ही वाला याद हुआ है सबको। चलो नेक्स्ट, ल्यूनाटिक। अक्सर हम लोग एक वर्ड बोलते हैं जिसे कहा जाता है पागल, ये पागल नहीं होता, उन्हें कहा जाता है ल्यूनाटिक्स, मतलब ऐसे लोग जो मेंटली इल होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं इंग्लिश में? ल्यूनाटिक कहा जाता है। और ल्यूनासी यानी कि LUNACY उस स्टेट को कहा जाता है जिसमें वो पर्सन होता है। Is that clear? सब कुछ याद है, क्लियर है तो एक बार यस लिख देना। ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं आप लोगों के मेरे फेवरेट सेक्शन पे, which is grammar. हमें कोई फर्क नहीं पड़ता क्या लिखा है कहां लिखा है, हम सारे मिलकर सिर्फ एक ही चीज खोजेंगे और उसे कहा जाएगा ग्रामर। कुछ समझना मत, अपने आप देखो चीजें समझ आने लगेंगी। सेफगार्ड, अंडरमाइंड, चलिए अभी हमें समझ में नहीं आया लेकिन किसी चीज को सेफगार्ड करने की बात हो रही है, यानी protect. Delhi government's policy decision, Delhi government ने जो पॉलिसी डिसीजन लिया था क्या? टू ग्रांट, ठीक है, तो पर्पस आ गया टू ग्रांट सैंक्शन किस लिए? टू प्रोसिक्यूट, यानी कि उनके अगेंस्ट लीगल प्रोसीडिंग्स चलाने के लिए। In all cases is questionable. उन्होंने कहा था कि कोई भी केस अगर हमारे पास आएगा तो हम उसे प्रोसिक्यूट कर देंगे, ये क्वेश्चनेबल है, ये क्वेश्चनेबल है, ठीक है, इसी के ऊपर ये आर्टिकल है। चलो सर देख लिया जाए। The law on granting sanction for prosecution imposes a duty. कहा जा रहा है वो लॉ जिसे दिल्ली गवर्नमेंट ने ग्रांट किया है सैंक्शन, किस लिए? तो लिए के लिए हमेशा प्रेपोजिशन आता है।
For prosecution imposes a duty, impose करना मतलब किसी पर जबरदस्ती थोपना, a duty on the government concerned to apply its, अब गवर्नमेंट है तो उसके लिए इट्स जाएगा, mind to the facts of each case and render a decision based on its assessment whether prima facie, prima facie का मतलब जो पहला एविडेंस या जो पहला चीज दिख रहा है, ठीक है, a case has been made, अब उसी में से एक केस आया, जो सबसे पहला केस आया है, it has been made out, it has been made out मतलब इसके बारे में यहां पे बात की जा रही है। The process can not be based on a uniform policy. अब कहा जा रहा है ये जो प्रोसेस है it can not be based, it can not be based on what? On a uniform policy. The Aam Aadmi Party regimes, अब जाहिर सी बात है किसी एक पार्टी का जस्टिफिकेशन है तो अपोस्ट्रोफी तो आना ही है क्योंकि उसका पोजीशन बता रहा है। Justification that it cleared the prosecution of former JNU students, क्योंकि उन्होंने प्रोसिक्यूशन क्लियर किया था, उन्हें दोष मुक्त किया था JNU students को। Union leader Kanhaiya Kumar and others on charges of sedition, ठीक है, और इन लोगों के ऊपर किसके चार्जेस लगे थे? देशद्रोह या राजद्रोह के। एंड कॉन्स्पिरेसी, कॉन्स्पिरेसी का मतलब क्या होता है? कॉन्स्पिरेसी का मतलब भी होता है आप लोगों का किसी तरीके का षड्यंत्र रचना। Because it adopts a policy of non-interference in judicial matters is completely acceptable. और कहा जा रहा है आम आदमी पार्टी के इस डिसीजन की वजह से, सर आप आ जाइए, ठीक है, ये कंप्लीटली अनएक्सेप्टेबल है, मतलब इसको माना नहीं जा पाएगा। सो I hope आप लोगों को यहां तक का आर्टिकल जो है, ठीक है, ये क्लियर हो गया होगा। अगर यहाँ तक सारी चीजें आप सभी लोगों को पसंद आई हैं तो प्लीज इस सेशन को लाइक एंड शेयर कर दिया करो। यार सुबह सुबह इतनी कंजूसी कौन करता है, तुम लोग दान कर दिया करो <laughs> एक लाइक, इससे तुम लोगों का क्या चला जाएगा, समझ में आया? सो I hope ये सारी चीजें यहाँ तक क्लियर है। पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करेगा। नेक्स्ट सेशन में अब हम लोग बढ़ने जा रहे हैं अंकित सर के साथ, लेकिन उससे पहले आपको बता दें आज 11 बजे एक ऐतिहासिक एग्जाम रिव्यू होने जा रहा है which will be based on SSC CGL। It is going to be based on SSC CGL exam जो 11 बजे होगा डायरेक्टली सेंटर से। तो अगर आप में से कोई हमारे साथ वहां पर भी जुड़ना चाहता है तो वो बिल्कुल जुड़ सकता है, क्योंकि उसे सीखने को मिलेगा। हम सारे मेंटर्स के साथ वो मिल भी पाएंगे। कहां पर? एग्जैक्टली उस जगह पर जहां हम जा रहे हैं, and the place is Omaxe City. है कि नहीं अंकित सर?
बिल्कुल सही कहा। हम लोग वहां पर मिलेंगे, एग्जाम का रिव्यू भी देंगे। आपके हिस्ट्री एक्सपर्ट्स जो आपके राजेश सर हैं वो भी वहां पर मौजूद होंगे। पॉलिटी के लिए, आपके साइंस के लिए आपके कुछ गगनदीप सर हैं वो भी वहां पर मौजूद होंगे। ज्योग्राफी के लिए मैं और इकोनॉमिक्स के लिए भी मैं आपके लिए वहां पर मौजूद रहूंगा, क्योंकि अगर मैं बात करता हूँ जीएस सेक्शन की तो काफ़ी वर्सेटाइल होता है। इस वजह से अभी तो हम लोग सीधा बढ़ चलते हैं किसके लिए, अपने the Hindu editorial analysis की तरफ। यहाँ पर मैम को भी फेस टू फेस ले आइएगा टेक्निकल टीम। और पहले हम लोग यहाँ पर देखेंगे एक ओवरव्यू सभी आर्टिकल्स का और फिर डिटेल में देखेंगे आज का आर्टिकल ऑफ the day. तो मैम के साथ देखेंगे कि इस पर्टिकुलर आर्टिकल को वैसे तो मैम ने आप सभी के साथ यहाँ पर डिस्कस कर ही दिया है और इस आर्टिकल को मैंने चुना है आर्टिकल ऑफ the day क्योंकि और बहुत कुछ है इस आर्टिकल में जो कि आप सभी तक पहुंचना चाहिए और समझना चाहिए ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से। जो भी चीजें इंपॉर्टेंट थी वो तो यहाँ पर डिस्कस हो गई हैं, लेकिन अब जीए के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या चीजें हमें यहाँ पर समझनी है, क्योंकि कन्हैया कुमार के खिलाफ यहाँ पर देशद्रोह के केस चलाने के लिए जो अप्रूवल दी है वो दिल्ली गवर्नमेंट ने यहाँ पर दे दी है, आम आदमी पार्टी ने दे दी है। तो आर्टिकल में बहुत कुछ है जो हमें यहाँ पर देखना है। सेकेंड आर्टिकल की बात करते हैं जो कि आप ओवरव्यू के तौर पर मैम जल्दी से देखते हैं क्या article है।
The message from Delhi क्या है? More than a mere communal violence, the recent events mark a disturbing turning point in contemporary Indian politics. ये actually completely Delhi riots के ऊपर है, लेकिन इस आर्टिकल को पढ़ना जरूर, because ये आपको एक complete framework देगा right and wrong का।
बिल्कुल सही कहा, दिल्ली की हिंसा को लेकर अभी और कुछ दिनों तक आपको इसी तरह से आर्टिकल देखने को मिलते रहेंगे। सतीश देशपांडे साहब का यह आर्टिकल है जो कि उनके पर्सनल व्यू हैं, कम्युनल वायलेंस, जातिगत हिंसा जो कि दिल्ली के कुछ इलाकों में देखने को मिली और कल भी कुछ इलाकों में कुछ छुटपुट हिंसक घटनाएं देखने को मिली हैं। अगर आपने न्यूज चैनल अगर आपने देखा हो तो दिल्ली हिंसा पर आधारित है ये आर्टिकल। चलिए इसके आगे हम बात करते हैं, सीधा अपने आर्टिकल ऑफ the day के तौर पर आ जाते हैं क्योंकि बाकी आर्टिकल्स को मैंने देखा है तो वो सब पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से ही हैं, पॉलिटिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से हैं, इसलिए उसको मैंने यहाँ पर पिक नहीं किया है। सीधा आते हैं अपने आर्टिकल ऑफ the day पर जो कि है सेफ गार्ड अंडरमाइंड। यहाँ पर टेक्निकल टीम हो सके तो मैम को यहाँ पर से हाइड कर दीजिएगा। The law of granting sanction for prosecution imposes a duty on the government concerned to apply its mind to the facts of each case and render a decision based on its assessment whether prima facie a case has been made out. The process cannot be based on a uniform policy. यहाँ पर थोड़ा सा क्रिटिसाइज किया गया है इस पर्टिकुलर पैराग्राफ में कि यहाँ पर दिल्ली सरकार ने जिस तरह से सत्ता में आने के बाद जिस तरह से अप्रूवल दी गई है, देखिए ये मुद्दा थोड़ा सा आपका चर्चा का विषय तो है ही, और मैं बात करूं कि ये मुद्दा थोड़ा सा राजनीति से भी प्रेरित है। तो जो जो the Hindu newspaper ने लिखा है हम केवल उन्हीं बातों को यहाँ पर रीड करेंगे। हो सकता है the Hindu newspaper यहाँ पर आम आदमी पार्टी और बीजेपी पार्टी को ही कोसे और किसी को ना कोसे। तो जैसा इस आर्टिकल के लिखा है हम लोग वैसा ही इसको डिस्कस करेंगे कि the Hindu इस बारे में क्या कहता है, क्योंकि कई बार the Hindu newspaper आपको एक पक्ष लेता ही नजर आएगा। वही चीज यहां पर इस आर्टिकल में भी देखने को मिली है। आम आदमी पार्टी की बात की गई है, जस्टिफिकेशन की भी बात की गई है, regimes justification that is clear, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने ही क्लियर किया है that the prosecution जो अभियोग चलाने की बात की गई है the for of the former JNU student union leader Kanhaiya Kumar के खिलाफ यहाँ पर देशद्रोह, राजद्रोह का यहां पर चलाने की बात की गई है। And others on charges of the sedition, दूसरों के खिलाफ भी यहां पर सेडिशन, देशद्रोह के आरोप यहां पर लगाए गए हैं। दी कॉन्स्पिरेसी यानी कि षड्यंत्र रचने के भी यहां पर इल्जाम लगाए गए हैं। Because it adopts a policy of non interference in judicial matters is completely unacceptable. अगर मैं बात करूं यहां पर the Hindu newspaper की, तो आर्टिकल में लिखा है कि जिस तरह से आम आदमी पार्टी ने जुडिशियल मैटर्स में पूरी तरह से नॉन इंटरफेरेंस की जो पॉलिसी अपना रखी है, इसे पूरी तरह से स्वीकार नहीं किया जा सकता, क्योंकि इस मामले में बिना कुछ सोचे समझे अकॉर्डिंग टू the article यहां पर सभी जो भी स्टूडेंट्स वहां पर नारे लगा रहे थे, ठीक है, जेएनयू कैंपस में, उनके खिलाफ यहां पर राजद्रोह के अभियोग चलाने की मंजूरी दे दी है। Superior court have repeatedly stressed that giving sanction is not a mechanical process but requires application of mind. यहां पर अगर मैं सुपीरियर कोर्ट्स की बात करता हूं, यहां पर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की ही बात की गई है। इस पर्टिकुलर मैटर पर लगातार जो कोर्ट्स हैं वो भी ये बोलती रही हैं कि ये जो सैंक्शन आप दे रहे हैं, इसको ये बोला गया है कि ये केवल एक मैकेनिकल प्रोसेस नहीं है, इसके लिए आपको सोच समझ कर ही आपको यहाँ पर निर्णय लेना होगा ऐसे मुद्दों पर जो कि राजद्रोह या देशद्रोह से जुड़े हुए हैं। The government is required to decide whether there is enough material to conclude that the speech or slogans had a tendency to create public disorder, यानी कि जनता को, देश की आम प्रजा को यहां पर ऐसे स्लोगन सुनने को मिले, कहां से? जेएनयू के कैंपस से, जो कि आप एक भारतीय होने के नाते नहीं सुनेंगे, और कंटेंट इंसाइटमेंट टू वायलेंस, और इससे हिंसा भी आपकी फैली। तो यहां पर बोल रहे हैं कि the government is required to decide whether there is enough material to conclude, यानी कि उनके पास पर्याप्त यहां पर सबूत है, मटेरियल है जो इस बात को प्रूफ कर सकें कि वहां पर जेएनयू कैंपस में जो स्लोगन्स, एंटी इंडिया स्लोगन्स लगाए जा रहे थे, हेट स्पीचेस यहां पर बोली जा रही थी, क्या वो सही थी, क्या आपके पास इनफ सबूत है? तो यहां पर सबूत मांगा जा रहा है। समझ रहे हैं ना मेरी बात? पहले सबूत कोई और मांगता था कि सबूत दीजिए, आज सबूत मांगने वाले ही यहां पर देशद्रोह के आरोप की अप्रूवल दे रहे हैं। पहले तो सबूत वहां पर भी सर्जिकल स्ट्राइक का मांगा गया था आम आदमी पार्टी के द्वारा, अब यहां पर the Hindu newspaper भी सबूत मांग रहा है, अच्छी बात है। However the sanction contempt by the section 196 of the CRPC Act for the offense against the state, यानी कि देश के खिलाफ आपने क्या यहां पर किया है, देश के खिलाफ आप बढ़े हैं, या आपके जो भी कारनामे हैं, आपके जो भी हरकतें हैं, आपने जो भी किया है वो देश के खिलाफ है। In the Indian Penal Code as well as the conspiracy to commit them is different. यहां पर दो चीजों को यहां पर समझाने का प्रयास किया गया है the Hindu newspaper में कि सेक्शन 196 जो सीआरपीसी का है वो ये कहता है इंडियन पेनल कोड के तहत, इसमें इस बात को दर्ज किया गया है कि राज्य के खिलाफ, देश के खिलाफ आपने कोई काम किया है, जबकि जो कॉन्स्पिरेसी है जो इससे पूरी तरह से डिफरेंट है। तो यहां पर कॉन्स्पिरेसी को ऑफेंस अगेंस्ट the state बनाकर पेश करने की बात कही गई है।
The reason is that a police officer understanding of the offence, बात यहां पर एक कारण भी बोला गया है, जो पुलिस ऑफिसर हैं जो इस पूरे मामले को समझ रहे हैं, should be subject to the government scrutiny so that these provisions are not unlawfully used against the free speech. बात यह की गई है कि दिल्ली पुलिस की अगर हम बात करते हैं तो दिल्ली पुलिस किसके अधीन है? दिल्ली पुलिस आपकी गृह मंत्रालय के अधीन है। तो गृह मंत्रालय यानी कि यहाँ पर केंद्र सरकार की बात की गई है, तो जितने भी पुलिस अधिकारी हैं वो केंद्र सरकार के अधीन आते हैं। तो उम्मीद यहाँ पर यह लगाई जा रही है कि जो भी उनके द्वारा यहां पर कार्रवाई की जाएगी उनके खिलाफ अगेंस्ट the free speech, इसको यहां पर फ्री स्पीच बोला गया है, वो यहां पर बिल्कुल लॉफुली तो नहीं हो सकती या अनलॉफुल ही रहेगी। अनलॉफुली अगर आपको रखना है तो इन्हें गवर्नमेंट की स्क्रूटनी से बाहर करना होगा। यहां पर पुलिस ऑफिसर्स की बात की जा रही है। यहां तक बात समझ में आई? In reducing its role to a policy that only the judiciary can decide the case on merits, the Delhi government has done a disservice to those charged with the serious offense under the section 124A। अगर मैं बात करूं इस पॉलिसी की तो इसमें यह बोला गया है कि जुडिशरी के पास ही, न्यायिक यानी कि कोर्ट के पास ही यहाँ पर ये निर्णय लेने की क्षमता होनी चाहिए या ताकत होनी चाहिए कि किसी भी व्यक्ति के खिलाफ देशद्रोह के चार्जेस लगाए जा सकते हैं या नहीं। दिल्ली गवर्नमेंट के पास इस तरह का निर्णय होना यहाँ पर ठीक नहीं है, जिसकी उन्होंने यहाँ पर सेक्शन 124 के तहत यहाँ पर सीरियस ऑफेंस की बात की है, उनके खिलाफ देशद्रोह के चार्जेस लगाने की बात की है। कन्हैया कुमार की बात की गई है। कन्हैया कुमार के अलावा 9 अदर्स भी हैं, 9 और लोग हैं, were booked for allegedly supporting seditious slogans raised during an event at JNU on 9 Feb 2016। 9 फरवरी 2016 को JNU campus में कन्हैया कुमार और 9 और ऐसे लोग हैं जिनको यहाँ पर इस बात के लिए गिरफ्तार किया गया था कि उन्होंने वहाँ पर ऐसे स्लोगन्स लगाए जो कि देश विरोधी थे, देशद्रोही स्लोगन लगाने का आरोप इनके ऊपर लगा है। और अब यहाँ पर इनके खिलाफ अप्रूवल भी दे दी है दिल्ली गवर्नमेंट ने राजद्रोह या देशद्रोह का केस चलाने के लिए। Delhi police filed a charge sheet. Delhi police ने जनवरी 2019 में एक चार्जशीट फाइल की थी। That was criticism from the ruling BJP that the Aam Aadmi Party was delaying the grant of the sanction. यहाँ पर बात की गई कि जब जनवरी 2019 में दिल्ली पुलिस ने यहाँ पर जो चार्जशीट फाइल की थी उसमें बीजेपी पार्टी ने आरोप लगाया था आम आदमी पार्टी के ऊपर कि वो डिले कर रहे हैं, जानबूझ के यहाँ पर डिले कर रहे हैं सैंक्शन की अप्रूवल देने के लिए जो कि दिल्ली सरकार के पास है। And there was a court deadline for the regime to give its decision, ताकि कोर्ट जल्दी से जल्दी इस पर एक डेडलाइन सेट करे और अपना decision they. The political narrative behind the belated grant of the sanctions may be that the Mr Kejriwal and his party might not want to concede the nationalistic space entirely to the BJP. यहाँ पर बात ये की गई कि हो सकता है यहाँ पर कि जो देश की जो भावना है, देशभक्ति की जो पूरी भावना है, कहीं ना कहीं उसे बीजेपी पार्टी से जोड़कर देखा जाता है। तो अब कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी भी ये चाहती है कि सब कुछ देशभक्ति की बातें बीजेपी से छोड़कर या बीजेपी से जोड़कर ना देखी जाए, आम आदमी पार्टी भी इसमें शामिल हो। इसलिए यहाँ पर ग्रांट देने में थोड़ा सा लेट किया गया और ग्रांट तब दी गई राजद्रोह का केस चलाने के लिए जब उनकी पार्टी दोबारा से सत्ता में अगले 5 सालों के लिए चुनकर आ गई, वो भी बहुमत के साथ। तो यहाँ पर राजनीतिक मुद्दा भी है और the Hindu newspaper ने सारी बातें इसमें की हैं। उम्मीद है जितनी भी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, मुद्दा क्या है, लेकिन पूरा का पूरा मुद्दा यहाँ पर राजनीतिक बनाकर पेश किया है the Hindu newspaper में। उम्मीद है आर्टिकल क्लियर रहा होगा, तो एक बार यस लिखकर जरूर बताइएगा। आर्टिकल की टोन की बात करें तो पूरी तरह से क्रिटिसाइज करती है यहाँ पर आम आदमी पार्टी गवर्नमेंट के डिसीजन को, जिस तरह से उन्होंने अप्रूवल दी है यहाँ पर।
क्रिटिसाइज
एक बार यस लिखकर जरूर बताइएगा। और हाँ, एक बार और बता दें आपको कि आज मैम हम लोग जुड़ने वाले हैं सेंटर से लाइव, क्योंकि सीजीएल का एग्जाम।
11 बजे। और आज थोड़ा सा डिफरेंट इसलिए है क्योंकि आज हम जो एग्जाम रिव्यू दे रहे हैं वो अपने स्टूडियो से नहीं देकर सारे मेंटर्स इकट्ठे वहां पर लखनऊ से देंगे। जो एग्जैक्ट बच्चे निकल कर आएंगे वही क्वेश्चंस आपको पता चलेगा जो बच्चे वहां से सेंटर से देकर आ रहे हैं। आपको फिर बता देते हैं, Omaxe City is the centre in Lucknow, जहां पे हमारी पूरी टीम जा रही है आप सभी से मिलने और आप सभी को बेस्ट ऑफ लक विश करने।
एरिया की मैं बात बताऊं तो वृंदावन जो योजना बनती है और अमौसी एयरपोर्ट के पीछे जो वृंदावन योजना विहार वाली योजना बनती है, वहां पर आपका ओमैक्स सिटी आपकी मौजूद है।
अच्छा,
पास ही में आपकी भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी भी पड़ती है। तो जो लोग लोकली लखनऊ से हैं वो लोग वहां पर एग्जाम सेंटर पे जा रहे हैं तो हमारा वेट वो वहां पर कर सकते हैं, क्योंकि हम देखिए हम उनका वेट नहीं, हम तो हमारा वेट करेंगे ही करेंगे।
नहीं नहीं, आप मत हमारा वेट करना, हम आपका वेट करेंगे।
सेकंड जो शिफ्ट होगी, फर्स्ट जो शिफ्ट होगी, हमसे मिलने के लिए आपको ज़्यादा इंतजार नहीं करना होगा। दिक्कत बस इतनी है कि आप ही वो हैं जो हमें एग्जाम से रिव्यू ला कर देंगे, एग्जाम सेंटर से रिव्यू ला कर देंगे, और आपके द्वारा दिया गया रिव्यू जो कि आपने फील किया है एग्जाम में, एग्जाम देते हुए, वो आपके दूसरे स्टूडेंट के लिए काफ़ी बेनिफिशियल साबित यहाँ पर हो सकता है।
Gaurav is so angry, ma'am आप जयपुर कभी मत आना। गौरव नहीं, हम आएंगे, हम वहां भी आएंगे, हम आपके देश, हम देश के हर सिटी सेंटर और स्टेट में जाएंगे, मत परेशान हो। शुरुआत तो कहीं से होगी, तो शुरुआत आपकी सिर्फ लखनऊ से है, फिर ये हर जगह हो सकता है। आप सभी लोगों को हमारी पूरी फैमिली की तरफ से ऑल the very best, अपना बेस्ट देना है। 11 बजे लाइव हमारे साथ जुड़िएगा एग्जाम एनालिसिस SSC CGL के साथ।
आज के लिए इतना ही, मिलते हैं कल सुबह 8 बजे एडिटोरियल के साथ और 7 बजे करंट अफेयर्स के शो के साथ।
पसंद आया है एडिटोरियल का एक्सप्लेनेशन तो इसे लाइक एंड शेयर करके जाना।
धन्यवाद।
Have a good day.
Subscribe now and press the bell icon.